ज़ारकन के अतिव गुर्वात प्रभावित शेत्रों में 301 किलोमीटर सड़क और 26 पुलों को केंद्रे ग्रामिड विकास मंत्राले ने सुकृति दे दी है ये संचिकाएं ग्रामिड विकास मंत्राले के पास अठकी भी थी इन सडकों और पुलियाओं के बन जाने से नक्सल प्रभावित ग्रामिड एलाकों में आवागमन सुलब हो जाएगा ग्रामिड विकास मंत्राले ज़ारकन ग्रामिड शेत्रों की इंफ्रास्ट्रुक्चर डेवलेमेंट के लिए प्रती बद्ध है केंद्री बित्याले विकास मंत्राले ने 361 किलो मिटर सडक योजना को मन्सूरी दी है जो अती नक्सलवाद प्रभावित शेत्रों में पड़ता है इनमें 58 सडके हैं और 26 पोल पुलिया है इस सेक्योरिटी को मिलाकर 900 किलो मिटर सडकों की स्विकिर्थी मिल चुकी है ग्रामिन विकास मंत्री आलमकीर आलम ने बताया कि अब तेज गती से चारकन के ग्रामिन इलाकों का इंफ्रास्ट्रुक्चर डेवलेप्मेंट हो सकेगा ग्रामिन विकास मंत्रय जाई है और बजट की राशी बहुत हद तक खर्च कीजा चुकी है और हम लोग का काम देखा जाए तो दिसम्बर को मार्स तक होता है तो हम लोग दिसम्बर से सुरुवाद हम बढ़िया जोलो से किया है बहुत सारी सड़क फुल पुलिया, आज भी शीक्रित हो रहा है, तेंडर भी हो रहा है जारकन सरकार का बजट भी तयार किया जाना है मंत्री ने कहा कि जारकन को GST माधिमिक समय पर उसका हिस्सा मिल जाए इंद्रांस की राशी समय पर मिल जाए तो जारकन का भी सरवांगिर विकास समभव हो सकीगा निवस लवन भारत के लिए कैमेर पर सिंट कुनाल की साथ शाहनवाज सकतर की रिपोर्ट